तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं KD campus by JP sir YouTube channel. हम हैं jpsir. दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद है कि शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद होंगे, जहां कहीं पर होंगे स्वस्थ मस्त और ज़बरदस्त होंगे। आपके पढ़ाई का काम बेहतर तरीके से चल रहा होगा और किसी भी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक है बहुत छोटा सा टॉपिक है, लेकिन बहुत अच्छा ही टॉपिक है और मुझे उम्मीद है कि आपको यह टॉपिक समझ में आएगी। दोस्तों आज का जो मेरा टॉपिक है वो है chromosomal inheritance. Chromosomal inheritance इसका मतलब यह है कि इनहेरिटेंस में क्रोमोसोम की, की क्या भूमिका है। सीधी सी बात है, आप जानते हैं कि जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम में दो तरीके के कंपोनेंट होते हैं, एक होता है डीएनए और दूसरा होता है प्रोटीन। ठीक, एम राइट। डीएनए को हम क्या कहते हैं? जेनेटिक मटेरियल कहते हैं। क्या कहते हैं? जेनेटिक मटेरियल कहते हैं। अब ये जेनेटिक मटेरियल क्या होता है? जेनेटिक मटेरियल का मतलब है कि पेरेंट्स से कैरेक्टर का ट्रांसफर कहाँ तक? ऑफ स्प्रिंग तक। हमने कहा कि ये है आपका पेरेंट पी, ये है ऑफ स्प्रिंग आपका चाइल्ड है। इस पेरेंट्स से जो कैरेक्टर, ये जो कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर जो चाइल्ड तक पहुंच रहा है, दरअसल वह कैरेक्टर डीएनए के माध्यम से ही क्या हो रहा है, पहुंच रहा है। इसीलिए डीएनए को क्या कहा जाता है? जेनेटिक मटेरियल कहा जाता है। हुआ क्या कि ये जो chromosomal inheritance है, 1900 में Sutton और Boveri, Sutton और Boveri नामक दो साइंटिस्ट हैं। दोनों साइंटिस्ट ने क्या किया, इस क्रोमोसोम का उन्होंने क्या किया, स्टडी किया। दोनों साइंटिस्ट ने क्रोमोसोम के बिहेवियर का, किसका, क्रोमोसोम के बिहेवियर का जब इन्होंने स्टडी किया तो पाया कि ये जो क्रोमोसोमल का बिहेवियर है वो किसके जैसा है, जीन के जैसा है। किसके जैसा है? जीन के जैसा है। तब उन्होंने एक थियरी प्रपोज किया और उस थियरी में कहा कि in any organism, in any organism have, have fixed number of, fixed number of क्रोमोजोम। क्या कहा उन्होंने अपनी इस थ्योरी में? कहा कि किसी भी ऑर्गेनिज्म में फिक्स नंबर में क्या होती है, क्रोमोसोम होती है। उन्होंने एग्जाम्पल बताया कि कहा जैसे आप मैन को देख लीजिए, मैन में आपका 46 क्रोमोसोम होते हैं, इसका मतलब 23 पेयर्स हो गए। उन्होंने कहा आप मटर को देख लो, मटर में आपका 40 क्रोमोसोम होता है, कहा उन्होंने कितना होता है, 7 पेयर्स क्रोमोसोम होते हैं। उन्होंने एक एग्जाम्पल ड्रासोफिला का भी लिया, कहा कि ड्रासोफिला में इसमें टोटल 8 क्रोमोसोम होते हैं, इसका मतलब 4 पेयर्स हो गए। इस तरीके से उन्होंने क्या किया, एक थियरी को प्रपोज किया। और उन्होंने क्या कहा, इतना ही नहीं, उन्होंने अपने इस थियरी में कहा कि जो क्रोमोसोम है, यह क्रोमोसोम इनहेरिटेंस का, chromosome is a physical basic unit of inheritance. इन्होंने कहा कि जो क्रोमोसोम है वह क्रोमोसोम इनहेरिटेंस की क्या है, एक बेसिक यूनिट है। इसका मतलब है ये है कि बिना क्रोमोसोम के इनहेरिटेंस पॉसिबल नहीं है, इनहेरिटेंस पॉसिबल नहीं है। तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया, chromosomal inheritance को क्या किया, प्रपोज किया, उन्होंने इससे का क्या स्टडी किया। तो ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद है कि यह वीडियो आपको समझ में आई होगी। वीडियो समझ में आई है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। दोस्तों अगला जो वीडियो होगा वो सेक्स डिटर्मिनेशन होगा और कोशिश करूंगा बहुत बेहतर तरीके से समझाने का प्रयास करूं, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा, इसलिए आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें।